एमपी की बेटियों के मन में मोदी, क्योंकि बेटियों के लिए उच्च शिक्षा की राह हुई आसान। रुपए 544 करोड़ की आर्थिक सहायता से मिली नई उड़ान। 20 वर्षों में विकास अपार, फिर इस बार भाजपा सरकार। संकल्प लेने के लिए सात शून्य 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 दो तीन शून्य दो तीन शून्य पर मिस्ड कॉल करें।
नरेला से आम आदमी पार्टी की प्रत्याशी रईसा मलिक खड़ी हुई हैं और वह अपने हक में वोट मांग रही हैं और जनसंपर्क कर रही है। कैसा समर्थन मिल रहा है, आइए उनसे पूछते हैं। जी, लगातार जनसंपर्क में है, कैसा समर्थन मिल रहा है जनता का?
बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है जनता का, क्योंकि जनता ने दिल्ली का मॉडल देखा है, केजरीवाल जी के काम देखे हैं, विकास देखे हैं, सबको एक साथ चलने की जो उनकी नीति है वो देखी है और यही सब देखते हुए जनता का बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है मुझे और जनता चाह रही है कि बदलाव हो।
आपका मैनिफेस्टो क्या है जब आप जनसंपर्क पे जा रही हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रही हैं?
देखिए, मुद्दे तो जनता के बीच में विकास के हैं, रोजगार के हैं और स्वास्थ्य के हैं, जो जनता को यहाँ पर नहीं मिल पाता। और साथ ही जो हम लोग, हमारी जो सरकार है केजरीवाल जी की, वो शहीदों को सम्मान राशि भी एक करोड़ देती है, जबकि यहाँ पाँच लाख के लिए सालों भटकना पड़ता है। लेकिन अभी छब्बीस सत्ताईस लोगों को अभी हाल ही में दी गई है वहाँ पर सम्मान राशि, लेकिन उनको भटकना नहीं पड़ा। किसी भी काम के लिए किसी भी व्यक्ति को भटकना नहीं पड़ेगा। कर्मचारी खुद आता है घर और वो काम समय लेता है कि हमको आके आपका काम कब करना है ये बताइए। अभी क्या है कि महिलाएं और हमारे भाई जो है ऑफिस ऑफिस भटकते हैं, लेकिन जब अब सरकार बनने के बाद जैसे दिल्ली में है वहाँ भटकना नहीं पड़ता, वहाँ कर्मचारी खुद आता है और आके काम करके घर पे जाता है। तो सबको ये बातें पता हैं, सब देख रहे हैं कि सब कुछ इतना कुछ फ्री दे रहे हैं केजरीवाल जी, लेकिन वो कहते हैं हम फ्री नहीं दे रहे, जो टैक्स आप हमें दे रहे हैं वो हम आपको दे रहे हैं और वही चीज़ हम आपको लौटा रहे हैं। और ये सब देखकर और उसके बाद भी सरकार हमारी फ़ायदे में चल रही दिल्ली की, पंजाब की। इतना सब देखने के बाद लोगों में एक नया उत्साह है, एक नया जोश है कि हमको नई पार्टी को लाना है और नए पार्टी को खड़ा करके हमको वो सब चीज़ें लाभ लेना है जो दिल्ली में लोगों को मिल रहे हैं और पंजाब में मिल रहे हैं।
विकास की बात कर रहे हैं, नरेला क्षेत्र में कितना विकास हुआ, क्या लग रहा है आपको?
नरेला क्षेत्र में आपने भी घूमा होगा, मुझसे ज़्यादा नॉलेज आपको होगा कि विकास के नाम पर कुछ नहीं हुआ, छलावा हुआ है। विकास बिल्कुल नहीं हुआ है। ये जनता जो रह रही बहुत दुखी है वो कि हमने बार बार वोट दिया लेकिन उसके बाद भी हमारे साथ छलावा हुआ है और अब वो उसका जवाब देने के लिए तैयार है।
प्रदेश में क्या लगता है नारी सम्मान योजना जो चल रही है उससे कितना फर्क पड़ेगा?
या लाडली लक्ष्मी योजना से, लाडली बहना योजना जो चल रही है उससे कितना?
जी। देखिए, लाडली बहली बहना योजना जो है वो महिलाएं हमारी समझती हैं बहनें कि ये लॉलीपॉप है। ये पहले पंद्रह साल पहले क्यों नहीं दिया गया? ये सम्मान राशि पहले तीन सौ, फिर छः सौ, बारह सौ, ये भीख की तरह दी जा रही है। लेकिन केजरीवाल जी जब से सरकार बनी है तब से ढाई हज़ार रुपये हर महिला को देते हैं। उनमें कोई एज का बंधन नहीं है, कुछ नहीं। यहाँ साठ साल वाली महिलाओं की तो तीन महीने से पेंशन ही आई, नहीं आई है। तो लाडली बहना क्या समझ नहीं रही होंगी? उस घर में क्या बुजुर्ग महिला नहीं होगी जिस घर में लाडली बहना को बारह सौ रुपये अभी दिए गए हैं और तीन हज़ार देने का वादा किया है? और क्या आप जानते नहीं हैं कि सरकारें वादा करती हैं, घोषणा करती हैं, लेकिन चुनाव के बाद वो सब भूल जाते हैं। पाँच साल कुछ नहीं करते, लेकिन जब चुनाव आता है फिर काम शुरू कर देते। कांग्रेस ने किया था, बिजली बिल माफ़ किया था, बाद में वो सब वसूल लिया, उससे डबल वसूल लिया।
मुस्लिम बाहुल क्षेत्रों में जा रही हैं, किस तरीके का समर्थन मिल रहा है और कितना फर्क पड़ेगा इससे?
देखिए, आम आदमी पार्टी जो है ना मुस्लिम है ना हिंदू है, वो सभी की पार्टी है। आम आदमी पार्टी हमेशा सबको लेके चलती है, वो विकास के मुद्दे पर लड़ती है, हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर नहीं लड़ती। मैं सभी बहनों से मिल रही हूँ, सब सभी इलाकों में जा रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा जनसमर्थन मिल रहा है।
जनता अगर आपको आशीर्वाद देती है तो किस तरीके का विकास करेंगे, सबसे पहले क्या कार्य करेंगे आप?
देखिए, जनता अगर मुझे आशीर्वाद देती है तो जनता की जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जो जनता, सबसे पहले तो मैं जनता के पास ही जाऊंगी, जनता से ही पूछूंगी कि अब आप लोग बताइए कि आप लोगों ने मुझे खड़ा कर दिया है, सबसे पहले मुझे क्या काम करना चाहिए, आप मुझसे क्या चाहते हैं, कौन-कौन से विकास कहाँ कहाँ चाहते हैं। क्योंकि पहले भी मैं पार्षद थी, मैंने यही किया, जनता से पूछा और जो समस्याएं आई उसमें से समस्याओं से जनता से ही चुनवाया कि पहले कौन सी समस्या बड़ी है, ज़्यादा लोग किस समस्या से परेशान हैं, आप लोग ही बताइए कि पहले किसको हम पूरा करें, और उस तरह से काम किया और वही चीज़ को मैं आगे कंटिन्यू रखना चाहती हूँ।
तो ये थी हमारे साथ रईसा मलिक। ये कह रही हैं कि अगर वो जनता उन्हें आशीर्वाद देती है तो वे जनता से ही पूछेंगी कि सबसे पहला कार्य कौन सा करना है। कैमरामैन अमन के साथ शक्ति भारती, भोपाल।
अच्छी है ना?
फिर खर्चा कर आई तू।
हर महीने पैसा भेजती तो है भाजपा, अब इस दिवाली नई चप्पल पहनो।
अरे वो पहले के लुटेरों के राज में उनकी माँ बहनों की जेबें भरती थी और अब ये सरकार हम गरीब बहनों की भरती है।
तो साफ साफ कहो ना अम्मा, फिर इस बार
भाजपा सरकार।
फिर इस बार भाजपा सरकार।
आप देख रहे हैं dakhal news.